हेलो गाइस, तो कैसे हो आप सभी लोग। Welcome back to the other game play video. तो गाइस आज हम दोबारा से खेलने जा रहे हैं ark survival evolve एंड ये हमारा ark survival evolve की सोलो सीरीज का होने वाला है एपिसोड नंबर 11। तो गाइस जैसे कि आप लोगों ने हमारा पिछला एपिसोड में देखा होगा जहाँ पे हमने रेडवुड का एक्सप्लोर करा था एंड साथ के साथ गाइस हमने यहाँ पे ark survival evolve के जायंट डायनासोरस को सर्च भी किया था एंड उसे तो गाइस अभी हम लोग टीम नहीं कर सकते। फिर मेरे दिमाग में यार काफ़ी लंबे टाइम से था यार मैं अपने के लिए एक ट्राइसेराटॉप्स टेम करूँ, जो कि गाइस मैंने अपने पिछले वीडियो में टेम कर लिया था एंड उसकी गाइस मैंने दो तीन ट्राइसेराटॉप्स से फाइट कराई थी। जो हमारा ट्राइसेराटॉप्स था वो ईजिली यार फाइट विन कर गया था। फिर गाइस मैंने डिसाइड करा क्यों ना यार आज हम जो है ना एक नई जगह को एक्सप्लोर करते हैं। तो मैंने डिसाइड करा, वैसे गाइस मेरे को एक सब्सक्राइबर भाई ने बताया था यार भाई एक नई केव को एक्सप्लोर करो जो कि होती है volcano के पास में। फिर क्या था गाइस मैंने डिसाइड करा चलो यार अपने भाई ने बोला है तो जाना तो बनता ही है। तो गाइस जब तक हम volcano में पहुंचते तब तक अपना इंट्रो कंप्लीट कर लेते हैं। तो गाइस वीडियो स्टार्ट करने से पहले जो भी हमारी इस वीडियो में नए हैं एंड जिसने भी गाइस अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं करा तो प्लीज गाइस चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना मत भूलना। एंड आज की वीडियो में जो है हम लाइक का एम रखते हैं 300। आई होप गाइज आप लोग 300 लाइक्स तो कंप्लीट करा ही दोगे। सो फाइनली यहाँ पे मैं volcano के पास पहुंचने वाला ही हूँ। अभी मैं volcano में पूरा पहुंचा नहीं, तब तक गाइस मेरे को यहाँ पे एक सप्लाई क्रेट दिखा। तो सप्लाई क्रेट दिखा तो यार उसे लूटना तो बनता ही है। तो चलो गाइस फटाफट से चलते हैं एंड उस सप्लाई क्रेट को लूट लेते हैं। वैसे ये कौन सा परस्यूट का मिशन है? Find the entrance to the middle chamber. Okay guys, artifact of clever को हंट करने के लिए मिडिल ऑफ द chamber का एंट्रेंस ढूंढना पड़ेगा मेरे को। तो वो तो गाइज अभी हम ढूंढ लेंगे फटाफट से। यहाँ पे क्या मिले? ओके गाइज मेरे को ये पाइप इरिगेशन सिस्टम मिला है, तो इसे तो गाइज मैं लेके चलता हूँ अपने साथ, क्यों ना यार कुछ पता नहीं क्या पता बाद में काम आ जाए। तो ये गाइज मैंने सारा का सारा सामान जो है ना अपने ट्राइसेराटॉप्स के इन्वेंट्री में रख लिया है। और एक गाइज मेरे को कुछ पॉट मिला है जिसमें मैं कुछ चीज ग्रो कर सकता हूँ, आई मीन कुछ ग्रेन्स वगैरह। हम्म, थोड़ा सा लैग हुआ है, चलो कोई नहीं यार। अ, यहाँ पे से कहाँ पे? सो फाइनली गाइज यहाँ पे मेरे को एंट्रेंस मिल चुका है। तो ये गाइज सबसे खतरनाक मेरे को अभी तक की गाइज थोड़ी सी डेंजरस लगी, क्योंकि हंटर केव हमने किया था गाइज वो इजीली हो गया था, पर ये जो केव है ना गाइज वो इजी नहीं हो सकती। तो वो तो गाइज अभी आपको पता चलेगा, बहुत ही ज़्यादा खतरनाक स्कैम गाइज यहाँ पे हुए थे मेरे साथ। तो अभी गाइज मेरे को फटाफट से सबसे पहले अपने के लिए यार टॉर्च को रिपेयर करना पड़ेगा। पर मेरे पास गाइस अभी थोड़ा सा फ्लिंट नहीं है, मैं फटाफट से यार फ्लिंट वगैरह कलेक्ट करता हूँ एंड, uh, जल्द से जल्द गाइस अपनी टॉर्च को जो है वो रिपेयर करेंगे और निकलते हैं गाइस यहाँ पे से अंदर। एंड गाइस ये मेरा पहला टाइम है जब मैं दूसरी केव में जा रहा हूँ, तो देखते हैं यहाँ पे अपन लोग निकल पाएंगे या नहीं निकल पाएंगे। सो फाइनली गाइस यहाँ पे अपन ने टॉर्च तो जो है ना अपनी रिपेयर कर ली है, तो चलो यार फटाफट से अंदर निकलते हैं। एंड जिस भी भाई लोगों को गाइज इस केव के बारे में पता नहीं है, अगर आपके पास नॉर्मल आर्मर्स है तो गाइज यहाँ पे आना मत, क्योंकि मैं इसलिए आ रहा हूँ क्योंकि मेरे पास अपनी स्वॉर्ड है जो कि काफ़ी ज़्यादा हाई डैमेज की है। तो इन डायनासोरस को मुझे लगता है, मुझे तो गाइज ऐसा लगता है मैं अपनी स्वॉर्ड से ईजिली मार पाऊंगा। तो चलो गाइज आप में कहीं नहीं जाना गाइज, आपको एक सिंपल ट्रिक बताता हूँ मैं इस केव की करने की। तो आपको गाइज ओनली फोकस करना है आ, मेरे हिसाब से राइट हैंड साइड में। आपको guys only right hand side में जाना है और जितनी भी एरिया है ना गाइज आप भूल जाओ कि आपको तो कुछ पता ही नहीं है। मोबाइल के हिसाब से राइट हैंड साइड जाना है जहाँ पे मेरा हॉट बार है। तो सबसे पहले गाइज मैं इस बिच्छू को मारता हूँ। सो फाइनली गाइज यहाँ पे मैंने इस बिच्छू को तो मार दिया है। ओके यहाँ पे से देखो गाइज एक रास्ता है ना, तो यहाँ पे से हम इजीली आगे निकलेंगे। ओके गाइज ये डंग बीटल है, चलो इसे बाद में टेम करेंगे, कोशिश करेंगे इसे टेम करने की। एक और डंग बीटल, आज तो गाइज किस्मत जो है ना अपने ऊपर काफ़ी ज़्यादा मेहरबान है, पर गाइज डंग बीटल से मेहरबान है। एंड ये जो स्कॉर्पियन है ना गाइज यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा आ रहे हैं, तो मैं इन सबको सबसे पहले मारता हूँ। एंड गलती से गाइज ये डंग बीटल भी मारा गया है, चलो कोई नहीं यार। डंग बीट, ए डंग बीटल मेरे में अटैक करेगा, ले दूसरा डंग बीटल भी गया गाइज। ओके यहाँ पे तो हमने ऑलमोस्ट यार पूरा क्लियर कर दिया है। ये वाला डंग बीटल को भी हमें हार्वेस्ट कर लेता हूँ। गाइज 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 यहाँ पे थोड़ा सा मेरे को खतरा लग रहा है, मैगलोसॉरस है वो। uh, सबसे पहले गाइज इन चमगादड़ों को मारूं मैं। ये चमगादड़ जो है ना काफी ज्यादा यार इरिटेट कर लेते हैं यार, इतने सारे चमगादड़ आते कहाँ से मेरे को ये पता नहीं लगा। तो मेरा जो फूड हेल्थ है ना जो गाइज काफ़ी ज़्यादा कम हो चुकी है, तो मैं फटाफट से थोड़ा सा अपना फूड वगैरह खा के अपना फूड लेवल इंक्रीज कर लेता हूँ। ये डंग बीटल मेरे को मारेगा, अरे भाई तेरे से चला नहीं जाता तो मेरे को क्या मारेगा। पर यहाँ पे गाइज मेरे को थोड़ा सा डर लग रहा है कि मैं अंदर जाऊं या ना जाऊं, क्योंकि ये मैगलोसॉरस है ना, अगर मेरे में अटैक कर दिया तो समझ लीजिए मेरा बचना इम्पॉसिबल है। तो मैंने गाइस काफ़ी लंबे टाइम तक यहाँ पे वेट करा एंड उसके बाद डिसाइड करा कि अंदर जाना चाहिए या नहीं जाना चाहिए। फिर बाद में गाइस मैंने लकीली डिसाइड कर लिया था यार एक बार ट्राई कर लेते हैं, अगर मर गया तो गुड एंड वेल है, नहीं मरा तो अपना सीधा बैग में स्पॉन हो जाएंगे। सो, मैं ऐसा करता हूँ अपना थोड़ा सा हेल्थ वगैरह इंक्रीज कर लेता हूँ। सो फाइनली गाइज यहाँ पे मेरा हेल्थ तो इंक्रीज हो गया है, पर आपको गाइज मैं अपने स्पाई ग्लासेस से चेक कराता हूँ वो कितना लेवल का मैगलोसॉरस है।
अरे कहाँ गया? ओके गाइज ये दिखा मैगलोसोरस 50 लेवल का है, 3000 हेल्थ है। आ, मुझे लगता है गाइज कि मैं अपने स्वॉर्ड से उसको मार सकता हूँ। फिर गाइज क्या था, मैंने दबा के इसमें 2-3 एरोज मारे एंड जैसे गाइज ये मेरे ऊपर एग्रो हुआ ना, तो मैंने गाइज इसका काम तमाम कर दिया। एंड तुम्हारे भाई का भी गाइज ऑलमोस्ट काम तमाम यहाँ पे होने वाला था, पर यार जैसे तैसे करके तुम्हारा भाई यहाँ पे इजीली बच चुका है। ओके ये पहले यार एरिनोज आया, सबसे पहले इस एरिनोज का काम तमाम करूँ मैं। ओके गाइज वो तो मर चुका है, चलो एरोज मारे इसमें। हाँ ऐसे करते हैं गाइज, एक दो एरोज मारते, तो दो तीन दो एरोज लगे गाइज। आई थिंक ये मेरे ऊपर एग्रो हो चुका है। फिर क्या था गाइज, ये मेरे ऊपर आएगा एंड, uh, हम बक्सेंगे थोड़ी ना इसको। ओहो गाइज हेल्थ तो देखो बहुत ही ज्यादा गाइज यहाँ पे हेल्थ कम कर दी थी। एंड फाइनली गाइज मैंने यहाँ पे एक मैगलोसोरस को किल कर लिया है। अभी गाइज मेरे को यहाँ पर थोड़ा सा अपना हेल्थ वगैरह इंक्रीज करना पड़ेगा, तो आप लोग गाइज मेरी हेल्थ देख सकते हो ऑलमोस्ट यार 30 से 40% बचा होगा। तो फाइनली गाइज यहाँ पे मैंने जो अपना हेल्थ था वो थोड़ा बहुत इंक्रीज करा एंड उसके बाद गाइज मैंने डिसाइड करा चलो अब ऐसे करते ना यहाँ पे से हम आगे निकलते हैं। तो गाइज जैसे कि मैंने आपसे बोला था ना, हमें ओनली राइट हैंड साइड में फोकस करना है, लेफ्ट साइड तो हमें देखना ही नहीं है कि लेफ्ट साइड भी कोई रास्ता है। तो थोड़ा सा बेरीज वगैरह था मेरे में एंड ये बेरीज मैं खा लेता हूँ, पर गाइज आपके पास अगर स्टिमुलेंट बेरीज है ना यहाँ पे तो फेंकना मत, उसका यूज गाइज मैं अभी आपको बताऊंगा। क्योंकि जब मेरे में गाइज टाइटन बोआ अटैक करेगा ना तो 2-3 बार टाइटन बोआ मेरे में अटैक कर लेता है, पर मेरे पास स्टिमुलेंट बेरीज था तो मैंने फटाफट से गाइज वो स्टिमुलेंट बेरी खाया, जिससे मेरा ट्रोपोज लेवल जो था ना वो गाइज इंक्रीज नहीं हुआ एंड कम होने लगा था। एंड वहां पे गाइज मेरे को एडवांटेज ये मिला कि मैं बेहोश नहीं हुआ। ओके यहाँ पे गाइज ये थोड़े से ना, अ, टाइटन बोआज आ रहे हैं, तो इन टाइटन बोआज को मैं मारता हूँ। एक को तो मार दिया, ये बचा है। अरे कितना एरोज खाएगा ये? ओ, ओ, ओ गाइस गया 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 गया, फटाफट से सॉल्ट से मार बे इसको। ओके गाइस यहाँ पे ये मर चुका है एंड इसने मेरे में ऑलमोस्ट 3 अटैक करे। तो मैं फटाफट से अपनी इन्वेंट्री खोलता हूँ एंड जो मेरे में गाइस स्टिमुलेंट बेरीज हैं वो मैं खा लेता हूँ। यार मेरा जो ट्रोपोस लेवल है एटलीस्ट यार ट्रोपोस लेवल बढ़ेगा नहीं। अब मेरे को तो मामला जो है ना ऑलमोस्ट क्लियर लग रहा है। तो चलो गाइज यहाँ पे से मैं इजीली अंदर जा सकता हूँ। अ, मेरा आर्मर था ना जो गाइज यहाँ पे मैगलासोरस ने मार के मेरा आर्मर भी यार पूरा खत्म कर लिया। तो गाइज यहाँ पे से मेरे को ओनली जाना है राइट को। ओके यहाँ पे से निकल चुका हूँ।
यहाँ पे से गाइस दो रास्ते हैं। गाइस मैंने जो बोला था ना, हम राइट में फोकस करेंगे, लेफ्ट हमें देखना ही नहीं। तो गाइस मैं यहाँ पे से आ चुका हूँ राइट में, पर यार यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा चमगादड़ है एंड एक टाइटन बोआ है, तो भाग यहाँ पे से पीछे भाई। अभी यहाँ पे से मैं थोड़ा सा यार इनसे पंगे नहीं ले रहा हूँ, क्योंकि टाइटन बोआ था। अगर मैं यहाँ पे ये चमगादड़ों को मारने में रहा ना तो टाइटन बोआ मेरे को मार देगा। अरे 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 शॉट निकालना। ओके फाइनली गाइस यहाँ पे मैंने शॉट तो उठा ली, अब आ जाओ तुम मेरे सामने, बहुत हो गया तुम्हारा लफड़ा। पर यार इन्होंने मेरा हेल्थ जो है ना काफ़ी ज़्यादा कम कर दिया, तो मैं फूड खाता हूँ, मैं भी मेरा हेल्थ रिगेन हो जाए। पर अभी तो गाइस हेल्थ जल्द से जल्द रिगेन नहीं हो रहा है, तो मैं ऐसा करता हूँ थोड़ा सा यहाँ पे वेट वगैरह कर लेता, जैसी हेल्थ वगैरह रिगेन हो जाएगा ना मेरा, आ, उसके बाद दोबारा से हम चलेंगे। सो फाइनली गाइस यहाँ पे मैंने अपना हेल्थ वगैरह रिगेन कर लिया ऑलमोस्ट यार फोर्टी परसेंट। सो मैंने डिसाइड करा यार अब तो निकलना बनता ही है यहाँ से, क्योंकि मेरे को आर्टिफैक्ट ऑफ द क्लेवर को हंट करना ही है। एंड नेक्स्ट वीडियो में जो है ना गाइज हम लोग देखेंगे अगर हम आर्टिफैक्ट ऑफ क्लेवर को ट्रिब्यूट करते हैं तो उससे हमें क्या मिलता है, क्योंकि गाइज आर्टिफैक्ट ऑफ हंटर को ट्रिब्यूट करने से ना हमें ओनली हाइड के आर्मर के ब्लू प्रिंट्स मिलते थे और कुछ आर्मर्स एक्स हो गया, पिकैक्स हो गया, उनके ब्लू प्रिंट्स मिलते थे और स्मूथिंग बाम। एंड इससे देखते हैं गाइस इससे अपने को क्या मिलेगा। ओके ये यार चमगादड़, चलो इनको ही मारो यार पहले। यहाँ से कहाँ जाना है? आ, दो ऑप्शन है, राइट एंड लेफ्ट। हम ऐसे करते हैं ना, राइट चूज करेंगे, हाँ राइट चूज करेंगे गाइज। तो चलो दोबारा से निकलते हैं। अब यहाँ पे ऑलमोस्ट अपना हेल्थ तो फुल हो चुका है। नहीं नहीं यहाँ पे से, ओके यहाँ पे से इधर मुड़ जाएंगे। और देखो गाइज आपको दिखा, आ, मेरे को तो दिख गया गाइज आर्टिफैक्ट। बस आर्टिफैक्ट तक पहुंचना है गाइज। ऑलमोस्ट हमने पूरा रास्ता क्लियर कर लिया, पर यहाँ पे से नहीं गाइज, हमें ओनली राइट मूव करना है, क्योंकि वहाँ पे से जाऊंगा ना गाइज मैं सीधा मेगा पिरानास के मुंह में गिरूंगा, तो अपने को वो गलती नहीं करना है। तो देखो गाइज आपको लेके चलूँ, चमगादड़ है यार उधर, नहीं नहीं इधर से नहीं जाऊंगा मैं, रिस्क नहीं लेना गाइज। बड़ी मुश्किल से मैं यहाँ तक पहुँचा हूँ यार, रिस्क लिया तो मैं गया। ओके ऑलमोस्ट यार मैं पहुँच चुका हूँ। यहाँ से अंदर कहाँ से जाना है रे इसके?
यहाँ पे ये चमगादड़ है यार, सबसे पहले इस चमगादड़ों को मार के आता हूँ मैं। तो गाइज यहाँ पे जो है ना मेरे से थोड़ा सा गलती हो गया था, यहाँ पे से गाइज उधर जाने का रास्ता यहीं पे है, पर मुझे गाइज पता नहीं चला और मैं गाइज थोड़ा सा आगे निकल गया था। एंड ये भी जितने भी चमगादड़ थे ना गाइज मैंने सारे के सारों को मारा। एंड यहाँ पे ये मकड़ी, ये कौन सी मकड़ी है रे? एंड <laughs> यहाँ पे गाइज मैंने जो है ना ऑलमोस्ट पूरा एरिया ही क्लियर कर दिया है। तो मैं गाइज अपने रास्ते से काफ़ी आगे निकल गया था, पर वहाँ पे मेरे को मैग्लोसॉरस दिखा ना, फिर मेरी फटके चार हो गई थी। मैंने कहा यार अपन उधर नहीं जा सकता। आ देखो गाइज ये रहा, ये रहा सोया है। आ, छोड़ो गाइज उसको सोने दो। ओके मेरे को यहाँ पे यार एक्सप्लोर नोट मिला। So finally guys explore note मैंने लर्न कर लिया और मेरा लेवल जो है ना ऑलमोस्ट कितना हो चुका है, फोर्टी वन, लगभग लगभग इतना हो गया होगा। गाइज मैं काफ़ी ज़्यादा आगे आ गया हूँ यहाँ पे से। मैगलोसॉरस है नहीं भाई, उधर से गाइज मैं जा नहीं सकता इसमें। एंड रास्ता यार इधर कहीं से होना चाहिए इसका, कहाँ से मिलेगा? नहीं नहीं ऐसे करते हैं यहाँ पे से हम थोड़ा सा पीछे निकलते हैं। आ, मुझे लग रहा है गाइज मेरे को यहीं पे से रास्ता मिलेगा, तो मैं ऐसे करता हूँ ना एक बारी टॉर्च ओपन करके देखता हूँ। अरे यार यहाँ पे से अंदर जाने का रास्ता कहाँ पे गाइज? आर्टिफैक्ट ही नहीं दिख रहा है यहाँ पे से तो। आई थिंक मेरे को थोड़ा सा यार पीछे और जाना पड़ेगा, जहाँ से अपन को आर्टिफैक्ट दिखेगा ना उधर से गाइज हम ट्राई करने वाले। आ, ये क्या है? ये तो मैगलोसॉरस है यार, इससे अभी पंगा नहीं लेना है, इसको सोने दो यार आराम से। फिर ये चमगादड़ आ चुके हैं रे, फिर से इनको मारना पड़ेगा। तो फटाफट से अपना एक्स निकालते हैं एंड बजाते हैं रे इनको। इतने सारे आ रहे हैं, मजाक है, इतने सारे। ओके यहाँ पर से कहीं पे मिलेगा यार अपने को रास्ता।
ओके गाइस देखो, अरे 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 टाइटन बोआ मारा इसने, मारा मारा। अ, बस गाइस मेरा ट्रापोस लेवल जो है ना, मैं अनकॉन्शियस ना हूँ। तो यहाँ पे से गाइस जहाँ पे आई थिंक मेरे को एक्सप्लोर नोट मिला था ना, हम वहीं से ही अंदर जाके आर्टिफैक्ट को हंट कर सकते एक बार। ओके गाइस ये रहा गाइस रास्ता, देखो देखो मिल गया फाइनली। यहाँ पे तुम्हारे भाई को यार रास्ता तो मिल चुका है, पर गाइस आप लोग ना इस पानी के अंदर मत गिरना, क्योंकि अगर आप यहाँ गिरे ना तो समझ लीजिए मेगा पिरानास आपको छोड़ेगी नहीं। सो फाइनली गाइज यहाँ पे हमने वो हंट कर लिया है, क्या बोलते हैं, आर्टिफैक्ट ऑफ क्लेवर को। अब यहाँ पे गाइज मेन टास्क होता है यहाँ पे से जाने का। तो गाइज आते वक्त हमने काफ़ी ज़्यादा डायनासोरस को किल करा था। सो यहाँ पे गाइज क्या होने वाला है ना, यहाँ पे आपको दिखने वाला है एक और सबसे ज़्यादा खतरनाक डायनासोरस। वो कौन सा है गाइज मेरे को भी नाम नहीं पता, पर वो बहुत लंबा है यार। ये रहा गाइज देखो, ऑर्थो बोलते हैं इसको शॉर्ट फॉर्म में। एंड ये गाइज डैमेज जो है ना बहुत ज़्यादा गंदा देता है। यहाँ पे गाइज ये कम लेवल का था, सो इसको तो अपने इजीली मार दिया है, पर आगे गाइज एक टाइटन बोआ है। सो अभी मैं थोड़ा सा भी फाइट लेना नहीं चाहता, तो मैंने डिसाइड करा अभी मैं थोड़ा सा पीछे हो जाता हूँ इससे। आ, मेरा हेल्थ देख सकते हो गाइज ऑलमोस्ट ट्वेंटी से थर्टी परसेंट है। आ, तुम बताओ गाइज क्या तुम्हें लगता है तुम्हारा भाई यहाँ पे से यार इजीली बाहर निकल पाएगा? आ, मैं तो गाइज यहाँ पे जो है ना पूरी होप खो बैठा था कि मैं यहाँ पे सब बाहर भी निकल पाऊंगा या नहीं निकल पाऊंगा। तो देखते हैं गाइज निकल पाते हैं या नहीं निकल पाते हैं। वैसे गाइज अब जो है ना अभी अपन लोग किसी भी डायनो से फाइट लेने वाला नहीं है। यहाँ पर से हमने डिसाइड करा कि मैं सीधा यार रन करूँगा। ओके चलो, और यहाँ पे से गाइज बाहर जाने के लिए ना आपको मेनली फोकस करना है लेफ्ट हैंड साइड में। ओके दो टाइटन बोआ से मारने पड़ेंगे यार इनको। अ, जा गया गया गाइज, एक तो मार दिया मैंने। ओके गाइज फाइनली गाइज दो टाइटन बोआ को मारा। ये डंग बीटल को यार आज डंग बीटल्स को हो क्या गया है, फिजूल में फाइट करने के लिए आ रहे हैं। ओके गाइज फाइनली यहाँ पे रास्ते में पहुंच चुके हैं। अब जो है ना गाइज यहाँ से हमें फोकस करना है ओनली लेफ्ट हैंड साइड में बाहर जाने के लिए। तो चलो गाइज यहाँ पे मेरे को थोड़ा सा डर भी लग रहा है, सो मैंने डिसाइड करा फटाफट से यार यहाँ पे से हम स्पीड रन करते हैं। टॉर्च ओपन कर देते हैं, आप लोगों को भी गाइज यहाँ पे रास्ता दिखेगा। एरिनोस इनको मारना पड़ेगा। चल बेटा, अरे नहीं नहीं, sorry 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 sorry, तुम्हें मैंने थोड़ा सा टाइम दे दिया अपना जाला फेंकने का। आ, ये आ, और तो गाइज यहाँ पे से मेरे को निकलना पड़ेगा, इससे फाइट लेने वाला नहीं हूँ मैं।
चलो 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 गाइज, लकीली यहाँ पे से निकल चुका हूँ। अरे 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 अरे, यहाँ से right, left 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 left, पूरा लेफ्ट गाइज। अभी अपन फटाफट से यहाँ पे से भागते हैं left. So finally guys I think हम लोग यहाँ पे से ऑलमोस्ट यार बाहर निकलने वाले हैं, पर अभी यार थोड़ा सा भी खुशी नहीं मनाएंगे क्योंकि कुछ पता नहीं। लकीली गाइज हम लोगों ने जो एक और वो केव थी वो कंप्लीट कर ली है। तो चलिए गाइज आप लोग बताइए आप लोगों को ये केव का एक्सपीरियंस कैसा रहा। अभी गाइज अपने पास कुछ भी नहीं था, फिर भी हम लोगों ने ट्राई करा यार एक नई केव को एक्सप्लोर करते हैं। तो चलिए गाइज आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। आई होप गाइज आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा। अगर गाइज वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, कमेंट करना एंड uh, मन करे तो यार चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। तो मिलते हैं गाइज हम लोग आप लोगों से एक नई वीडियो में। तब तक के लिए good bye and have a nice day. तो चलिए गाइज बहुत ही ज़्यादा गजब का एक्सपीरियंस था ये केव गाइज मैंने पहली बार करी है। अभी तक गाइज ये केव मैंने एक्सप्लोर नहीं किया था, तो ये केव भी गाइज एक्सप्लोर हो चुकी है। अब गाइज एक दिन रह गई है आइस वाली केव, उसे भी गाइज हम जो है ना एक्सप्लोर काफ़ी जल्दी कर लेंगे। तो चलो गाइज आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। आई होप गाइज आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, कमेंट करना एंड uh, मन करे तो यार चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। तो मिलते हैं गाइज हम लोग आप लोगों से एक नई वीडियो में। तब तक के लिए good bye and have a nice day. So bye bye guys, love you, love love you for your lovely support. Bye bye guys.